हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का त्रिपाठी sociology चैनल में। तो जो हमारा MA फर्स्ट सेमेस्टर में जो हमें टॉपिक्स मिले हैं, जिसपे S O C five zero five है, S O C five zero three है और S O C five zero four है। तो उसमें मैंने S O C five zero five का जो क्वेश्चन आया था हमारा, जिसमें हमें दो टॉपिक मिले हुए हैं, जिसको मतलब जो लोग भी डी डी यू से एफिलेटेड हैं या फिर डी डी यू के, उनको पता होगा। तो हम देखते हैं कि जो हमारे दो टॉपिक्स हैं उनमें हज़ार हज़ार वर्ड का हमें असाइनमेंट लिखना है, मतलब फ़ाइल बनाने हैं और उसको सबमिट करना है। तो उसका जो दो टॉपिक है उसमें पहला था, पहला है हमारा समकालीन भारत में धर्म के व्यवसायीकरण की विवेचना कीजिए और दूसरा है महिला हिंसा के कारण और उनके प्रकारों का वर्णन कीजिए। तो इसमें हम देखते हैं कि ये S O C five zero five है, ये society वाला अपना है, society and culture in contemporary India. तो हम देखते हैं कि इन दोनों विषयों में से किसी भी एक विषय पर कम से कम हज़ार शब्दों में असाइनमेंट लिखना है और उसे मतलब जल्द ही जमा करना है। इसके डेट भी शायद निर्धारित कर दे कर दिए गए हैं। यूनिवर्सिटी का डेट तो ट्वेंटी नाइन फरवरी है, मुझे नहीं पता कि एफिलेटेड कॉलेज में क्या होगा। तो हम कोशिश यही करते हैं कि जल्दी से जल्दी हम इन सारी चीज़ों का बना लेते हैं। I think पाँचों पेपर का मिलेगा। अभी तो फ़िलहाल ती, तीन पेपर जो अपना है उसका मुझे पता है और उन तीनों के विषय में मैं आप लोग को वीडियो दूंगी। तो हम देख लेते हैं। तो इसमें जो मैं सेकेंड है जो हमारा महिला हिंसा के कारण और उनके प्रकार जो है, इस पे मैं बनाई हूँ और इसका ही वीडियो मैं आप लोग को दूंगी। समकालीन भारत में इसका मैं नहीं बना रही हूँ, मैं सिर्फ सेकेंड का बना रही हूँ। तो जिसको भी सही लगे वो इस वीडियो से वीडियो पॉज करे और इसको लिखे और I hope कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल हो। सो हम देखते हैं कि आ, क्या चीज़ मैंने लिखा है, किस तरह से लिखा है। तो मेरा मेरा यही मतलब इंटेंशन होता है ये चीज़ कि कोई भी पॉइंट हम लिखें तो आ, उसमें जो पॉजिटिव है जो भी चीज़ें और जो मतलब जिसे हम हे, हेड कर सकें उन सब चीज़ों को लिखना इम्पोर्टेंट होता है कि जो टीचर होते हैं बहुत, जैसे हज़ार वर्ड है तो मैक्सिमम हम छः पेज या सात पेज के आसपास तो हमें लिखना ही पड़ेगा। तो सात पेज में हम ये ना लिखें कि उसको सिर्फ भर दें, उसमें कुछ ऐसे वर्ड भी यूज़ करें। और जैसे महिला हिंसा के कारण और प्रकार पूछा है तो पहले हमें महिला हिंसा क्या है इसको डिफ़ाइन कर देना चाहिए कि महिला हिंसा क्या है, फिर उसके कारण और प्रकार को हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि causes of female violence in Hindi. तो इसमें हम देखते हैं कि महिलाओं के प्रति जो हिंसा हो रही थी उसका तात्पर्य। तो आप लोग वीडियो पॉज कीजिएगा और लिखिएगा, क्योंकि मैं समझा तो दे रही हूँ लेकिन इसको अगर लिखने का तरीका चाहिए होगा, क्योंकि कुछ वर्ड होते हैं जो हम समझाने में नहीं यूज़ कर पाते हैं और किसी को बताने में भी नहीं हो पाता, लेकिन लिखने के लिए वो तरीका होना चाहिए हमारे पास। तो हम देखते हैं कि महिलाओं के प्रति हिंसा से तात्पर्य महिलाओं के प्रति उनके निकट रिश्तेदारों जैसे माता-पिता, भाई-बहन या ससुराल के किसी भी सदस्य या अन्य किसी व्यक्ति द्वारा किए जाने वाले हिंसात्मक व्यवहार व उत्पीड़न जो महिला के शारीरिक एवं मानसिक रूप से आघात पहुंचाता हो, महिला हिंसा कहलाता है। सिंपल हो गया। जैसे कि कोई महिला है वो कुछ आ, ऐसे कार्य है जो वो नहीं करना चाहती है और उससे वो ज़बरदस्ती कराया जा रहा है, उसे मार के पीट के। पहले तो ये सारी चीज़ें बहुत होती थी, लेकिन अभी फ़िलहाल बहुत कम हो गई है। तो यही सब हिंसा के कारण है, जैसे कि महिलाओं को पीटना, गर्भ में ही बच्ची को मृत्यु देना, महिलाओं का अपहरण करना, दहेज के लिए उनका हत्या करना और महिला पर अत्याचार करना व किसी भी प्रकार का दुर्व्यवहार करना। तो ये सब फीमेल वायलेंस के कहीं ना कहीं मुद्दे हैं। तो महिला हिंसा क्या है ये चीज़ तो क्लियर हो गया कि आ, महिलाओं के महिलाओं के ऊपर प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से उनके ऊपर जैसे वो कोई भी चीज़ वो नहीं करना चाहती और उन्हें उस कराने के लिए उत्प्रेरित करना, जैसे मारना पीटना या फिर अनावश्यक वो सारी चीज़ें करना, यही महिला हिंसा कहलाता है। तो ये हो गया। इसके बाद हम इसके डेफिनेशन देखते हैं। तो पहले तो हम इसके कारण को देखे हैं और अभी कारण को मैं डिफ़ाइन भी की हूँ अच्छे से, क्योंकि लिखना यही है नॉर्मल कि हिंसा के कारण और प्रकार। तो मैंने इसको डिफ़ाइन किया नीचे। अभी फ़िलहाल हम देखते हैं इसके डेफिनेशन क्या है। तो किसी भी महिला से प्रत्यक्ष या परोक्ष बल का प्रयोग करके उससे कुछ लेना जिसे वो अपनी इच्छा से नहीं देना चाहती है, या उससे शारीरिक, मानसिक या भावात्मक रूप से दुख पहुंचाना महिला हिंसा कहलाता है। भारत में महिलाओं का उत्पीड़न प्राचीन काल से ही हो रहा है, जिसका प्रमाण हमें प्राचीन धर्मों, ग्रंथों एवं पुस्तकों में देखने को भी मिलता है कि उसमें भी महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार होता था और अभी भी हो रहा है। ये इतने सारे नियम, एक्ट, ये सारी चीज़ें हुई है, फिर भी कहीं ना कहीं महिलाएँ आज भी दबी हुई हैं। तो ये चीज़ जो घरेलू हिंसा है, जो उसकी हिंसा हिंसा भी कई प्रकार का हो गया, घरेलू हिंसा था और जैसे कार्यस्थल पर भी महिलाओं का शोषण किया जा रहा है, तो ये सब प्रकार हो गए। उसके प्रकार के भी विषय में मैं अभी बात करूँगी आगे। अभी फ़िलहाल हम उसके डेफिनेशन को देख रहे हैं। तो फिर हम देखते हैं कि महिलाओं के खिलाफ जो हिंसा एवं घरेलू हिंसा जो हुई है वो क्या-क्या है। तो वो ये है कि भारत में घरेलू हिंसा कानून के तहत अनेक प्रकार की हिंसा और दुर्व्यवहार को घरेलू हिंसा में शामिल किया जाता है। पहला है परिवार में होने वाले भूल चूक व नगण्य मामलों के लिए दोषी ठहराना। जैसे परिवार में सुबह से शाम तक अगर कोई औरत काम कर रही है तो आई थिंक उससे कुछ ना कुछ तो मिस्टेक होनी ही है। तो ये जो छोटी छोटी गलतियाँ होती थी उसको भी, मतलब जो गिनने के लायक नहीं है उसे भी गिन कर, मतलब उनकी गलतियों को सामने रखकर उनको दोषी ठहराना, ये भी कहीं ना कहीं घरेलू हिंसा का कारण है। दूसरा है बच्चों व अन्य संगे संबंधियों के समक्ष उन्हें बार बार अपमानित करना। जैसे कि औरतों को उनके ही बच्चों के सामने या फिर जो भी रिलेशन वाले हैं उनके सामने उन्हें बार बार अपमान करना, ये भी हिंसा के कारण है। तीसरा है उनके स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बरतना तथा अभद्र भाषा का प्रयोग करना।
जैसे आ, उनके जो भी हाँ एक्चुअली ये होता है कि घर में औरतें होती हैं, औरतों के जो भी स्वास्थ्य होते हैं उनका बिगड़ना बनना ये सारी चीज़ें होती रहती हैं, तो वो ये कह के छोड़ दिया जाता है कि वो घरेलू मतलब घरेलू नुस्खे कुछ आजमाएगी और वो ठीक हो जाएगी, ये सारी चीज़ें। और वो कोई कार्य नहीं कर रही है उसके लिए अभद्र भाषा, जो भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए वो भी किया जाता है। तो ये सब भी घरेलू हिंसा का कोई मतलब कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करता है। चौथा है पारिवारिक फैसले में स्थान न देना। पहले होता था, अभी तो फ़िलहाल औरतों के वेस में काफ़ी सुधार हुआ है, परिवार के फैसले भी औरतें कर रही हैं, लेकिन पहले होता था कि परिवार में जो फैसले थे मतलब उनमें स्थान औरतों को नहीं दिया जाता था और उन्हें किसी से मिलने पर भी वंचित किया जाता था। अभी फ़िलहाल ये सब कम हुआ है। फिर हम देखते हैं कि पांचवा है लड़की के परिवार को बात बात पर नीचा दिखाया जाता है एवं उसे मंद बुद्धि का बताया जाता है। लड़की के पिता कितना हो भी अगर दहेज दे दें या कितना हो भी पढ़ी लिखी बेटी वो दिए हैं, फिर भी उनको हमेशा लड़कों के जो मतलब लड़के के जो परिवार वाले हैं उनके सामने उन्हें झुकना ही पड़ता है। तो ये चीज़ भी घरेलू हिंसा के कारण है। इसके इसको इन सब चीज़ों को हटाने के लिए बहुत सारे एक्ट तो चलाए गए हैं अभी प्रेजेंट में भी, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें हैं और कहीं ना कहीं क्या इनफैक्ट हर जगह ये चीज़ें हैं कि आज भी एक लड़की का पिता हमेशा झुका हुआ ही रहता है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि W H O World Health Organization के अंतर्गत ये देखा गया कि महिलाओं के खिलाफ जो हिंसा पर पहली बार बड़े विस्तार से रिसर्च करने के बाद एक रिपोर्ट जारी की गई, जिसके मुताबिक दुनिया भर में घरेलू हिंसा से पीड़ित चालीस फ़ीसदी महिलाएँ अपनी साथी की शिकार होती हैं और संयुक्त राष्ट्र संघ के मुताबिक कई ऐसे देश हैं जहां घरेलू हिंसा को अपराध नहीं माना जाता है। तो ये हो गया। और उसके बाद से हम देखते हैं कि महिलाओं पर हिंसा व अत्याचार के क्या कारण हैं और कारण आ, आ क्या मतलब महिला हिंसा के कारण क्या है। तो हम यहाँ पे अभी सिर्फ ये सॉरी अफेक्ट करेंगे इस चीज़ का कि उसके घरेलू हिंसा के क्या कारण है, और भी जो भी रीज़न है उसको भी मैं अभी बताऊंगी आप लोगों को, लेकिन प्रेजेंट में हम घरेलू हिंसा को देख लेते हैं क्योंकि हमें पेज भी तो भरना है। तो मैं इन्हीं सब चीज़ों को डिफ़ाइन करूँगी ताकि हमारा पेज भी कंप्लीट हो जाए और कुछ नॉलेज भी हमें मिले। तो हम देखते हैं कि जो इसके कारण है, सबसे पहला है दहेज प्रथा। तो दहेज प्रथा क्या है ये हम देख लेते हैं कि दहेज प्रथा कब से है। I think जब से समाज बना है, society जब से आई है, ये दहेज प्रथा का जो वर्ड है ये उसी समय से शुरू हुआ। तो यहाँ पे देखते हैं कि भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में दहेज लेने व देने के विरोध मतलब लेन व then का जो प्रोसेस था उसको उसके विरोध में बनाया गया था। तो और इसमें महिलाओं के खिलाफ हिंसा में दहेज अभी भी बड़ी वजह बना हुआ है। मतलब दहेज कितना हो भी वो मॉडर्न हुआ है, डेवलपमेंट हो रही है, मॉडर्नशिप आ रही है, हर चीज़ हो रहा है, लेकिन जो दहेज वर्ड है वो हमेशा प्राचीन समय से हम देखते आ रहे हैं कि वो आ रहा है और आगे भी चलता रहेगा। इनफैक्ट अभी तो और भी ज़्यादा हो गया है। तो ये जो चीज़ें हैं वो हमारे समाज से कभी नहीं जाने वाली हैं, ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी भी प्रकार से यहाँ पे मौजूद ही रहेंगी। तो देखते हैं कि दहेज प्रथा के कारण लड़की का जो जन्म है वो समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। मतलब लड़की अगर जन्म लेती है तो माता पिता को कहीं ना कहीं इस बात की चिंता होती है कि उन्हें एक दिन अपनी मतलब बच्ची के लिए दहेज की ज़रूरत पड़ेगी उसकी शादी के लिए। तो ये इन सब चीज़ों से मतलब जो लड़कियों का जन्म है उस पर भी पाबंदी किया जा रहा था, लेकिन लोग पेट में ही बच्चियों को मार देते थे। और भी बहुत सारे society में चीज़ें हैं जिसके वजह से ये सब इफ़ेक्ट पड़ता है। मतलब उसके बाद से हम देखते हैं कि समय के साथ साथ लड़कियों का स्वयं भी हीन भावना का शिकार होने लगती हैं। दहेज ना पाने से लड़कियों को ससुराल में अपमानित जीवन व्यतीत करना पड़ता है और पति पत्नी के बीच तनाव भी उत्पन्न होता था। अभी प्रेजेंट में ये सारी चीज़ें कम हैं, लेकिन अभी भी हो रहा है और पहले और भी होता था कि अगर कोई स्त्री थी, अगर वो दहेज लेके नहीं जा रही है तो उसके फैमिली वाले को तो हर जगह अपमानित किया ही जाता था। साथ ही साथ उस औरत को भी हर ज, हर स्पेस पे, हर रिलेशन के मतलब रिलेशन वालों के सामने उसे हमेशा अपमान अपमानित किया जाता था। और ये ये दहेज ना देने का जो प्रोसेस है, इससे कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट हस्बैंड और वाइफ के रिलेशन में भी पड़ता था। फिर देखते हैं, पहला दहेज प्रथा हो गया और दूसरा हो गया पुरुष प्रधान समाज। पुरुष प्रधान समाज में ये हुआ कि जो भी निर्णय हुआ, मतलब किसी भी चीज़ का डिसीजन जो लिया जाता था वो सिर्फ पुरुष ही लेते थे, महिलाएं उसमें, महिलाओं का कोई हस्तक्षेप नहीं था। यहाँ तक कि भारत भारत सरकार जो है वो अपने जीडीपी के आंकड़ों में भी महिलाओं के घरेलू स्तर के कार्यों की गणना नहीं करती है। तीसरा है बाल विवाह, बहु विवाह तथा तलाक विवाह जैसी कुरीतियाँ जो हैं वो मतलब हमारे समाज में फैली हुई थी और ये कुरीतियाँ कहीं ना कहीं महिलाओं के स्वास्थ्य पर नकारात्मक असर डालती थी। चौथा है लैंगिक विभेदीकरण। तो इसमें हम देखते हैं कि इस आधार पर असमानता की शुरुआत बेटी के जन्म से ही हो जाती है। उनके पालन पोषण के दौरान बालक और बालिकाओं की सामाजिक मान्यताओं में अंतर दिखने लगते हैं। जैसे आ, कोई लड़की छोटी होती है तो उसे गुड़िया दिया जाता है कि तुम गुड़िया से खेलो, उस उ, उसके जो भी खेलने के टॉयज़ होंगे वो या तो घर के बर्तन होंगे, गैस चूल्हा होते हैं, ये सारी चीज़ें। और लड़कों को बंदूक और भी मतलब छोटे बच्चों के अंदर ये कहीं ना कहीं डाल दिया जाता है कि ये लड़की है तो इसे ये करना है, ये लड़का है तो इसे ये करना है। तो ये अंतर जो है वो उसे बचपन से ही दिखाने शुरू कर दिए जाते हैं, जिससे आगे चलकर वो लैंगिक असमानता महिला के प्रति अत्याचार बढ़ाने में योगदान देती है। जिससे क्या होता है कि कुछ लड़के कुछ लड़कों के अंदर ये चीज़ें आ जाती है कि लड़कियाँ कहीं ना कहीं लड़कों से दबी हुई हैं और ये भी कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करता है महिलाओं के प्रति अत्याचार को बढ़ाने में, मतलब कंट्रीब्यूट करता है ये भी। पांचवा है निर्भरता। जैसे कि आ, हमेशा से औरतों को ये कहा गया कि वो लड़कों पे डिपेंड रहे, आई थिंक अपने बाप भाई या शादी के बाद हस्बैंड, इन सबों पे डिपेंड रहे, तो ये निर्भरता भी कहीं ना कहीं महिलाओं के प्रति, जैसे उनका क्या होता है कि उनका जो आत्मनिर्भरता है वो नहीं हो पाता है। हर जगह तो बाप भाई या हस्बैंड होंगे नहीं, तो और जो सहन शक्ति होती है किसी भी चीज़ का डिसीजन लेने का जो होता है वो सब उसके अंदर नहीं हो पाता है। आ, क्योंकि जो हमेशा से ये दिखाया जाता है कि बड़े भाई हैं रक्षा करने के लिए ये हैं, तो ये निर्भरता कहीं ना कहीं ये भी अफेक्ट करती है। फिर छठवां है स्त्रियों को, स्त्रियों की जो संपत्ति है, मतलब स्त्रियों को हमेशा संपत्ति के रूप में देखा जाता है कि स्त्री एक संपत्ति है, ये हर जगह का अफेक्शन होता है, तो ये छठवां भी कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करता है। फिर अब हम देखेंगे कि जो पहले जो जो पहले होता था कि महिला मानव विकास चलता था, सॉरी महिला विकास योजना, महिला कल्याण योजना, तो इसके 2000 वर्ष के बाद से ये महिला सशक्तिकरण नाम का एक वर्ड आया और जिसमें जिसने महिलाओं के उत्थान में काफ़ी ही मतलब काफ़ी कार्य किए। तो हम ये भी देख लेते हैं कि हिंसा में सशक्तिकरण का भी रोल है, तो वो क्या रोल है वो हम देखते हैं कि स्त्री पुरुष के बीच जब भेदभाव मिटाने व स्त्रियों के सशक्तिकरण हेतु भारतीय संविधान में निम्नलिखित प्रावधान किए गए, जिसमें था पहला था अनुच्छेद फोर्टीन, मतलब एक्ट फोर्टीन बनाया गया, फिर act fifteen, act sixteen, act act twenty three और act forty two, act fifty one, act two forty three, act three twenty six. तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये जो भी अनुच्छेद हैं, ये महिलाओं के विषय में बनाया गया कि महिलाएं जागरूक होंगी और इसमें कहीं ना कहीं रोल सॉरी रोल जो है इसमें लॉ का और हमारे जो भी नियम है society के, इन सब चीज़ों का भी अफेक्शन पड़ता है। जैसे कि सरकार ने सरकार सरकार ने एक 2015 ईस्वी में महिलाओं के लिए ही, मतलब लड़कियों के लिए सरकार ने सुकन्या समृद्धि योजना को भी बनाया था, जिससे लड़कियों को कहीं ना कहीं कुछ सॉरी कुछ मतलब संपत्ति मिले, जिससे उनकी शादी विवाह या फिर उनके माँ बाप से रिलेट जो भी प्रॉब्लम है उसमें वो फेजेस हो सके। फिर हम देखते हैं कि जनधन योजना हुआ, प्रधानमंत्री मुद्रा मुद्रा योजना महिलाओं के हित में, ये सारी चीज़ें चलाई गई थी। अब हम सबसे बड़ा एक्ट जो है घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, इसके विषय में हम देखेंगे कि ये घरेलू हिंसा अधिनियम क्या था और इसे कब पारित किया गया था और इसे कब लागू किया गया था, तो ये देख लेते हैं। और इसके बाद से ये तो कारण हो गए, और इसके बाद मैं प्रकारों का वर्णन करूँगी जो मैं नेक्स्ट वीडियो में दूँगी, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो हम देखते हैं कि घरेलू हिंसा अधिनियम क्या है। तो और उसके बाद से हम ये भी इस विषय पे भी बात करेंगे कि महिलाओं की मतलब वर्तमान स्थिति क्या है, वर्तमान स्थिति में महिलाओं को किस तरीके से देखा जा रहा है, जो भी संपादन हुए वो किस प्रकार से मतलब अभी प्रेजेंट में कैसा है, तो ये सारी चीज़ें भी हम देखेंगे उसको। तो पहले हम देखते हैं कि जो घरेलू अहिंसा अधिनियम बना था, मतलब सॉरी घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, तो इसमें है कि भारत में महिलाओं के विरुद्ध बढ़ रही घरेलू हिंसा को ध्यान में रखते हुए भारतीय संसद द्वारा 2005 में घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। कब? 2005 में, और इसे लागू किया गया था 26 अक्टूबर 2006 में इसे लागू किया गया था। मतलब इस अधिनियम का जो मकसद था वो ये था कि घरे घरेलू रिश्तों में हिंसा झेल रही महिलाओं को तत्काल और आपातकालीन राहत पहुंचाना। स्मरणीय है कि केवल भारत में ही लगभग 70% महिलाएँ किसी न किसी रूप में इसकी शिकार हैं। घरेलू हिंसा विरोधी कानून के तहत पत्नी या फिर बिना विवाह किसी पुरुष के साथ रह रही महिला मारपीट, यौन शोषण, आर्थिक शोषण या फिर अपमानजनक भाषा के इस्तेमाल की परिस्थिति में शिकायत कर सकती हैं और उनकी इस शिकायत को सुना भी जाएगा। मतलब इसमें ये कहा गया कि यदि पति पत्नी के बीच झगड़ा होता है या उनके बीच की कोई बात है तो वो एक तरफ से ये है कि विवाह में बंधे हुए हैं तो वो इसको अलग रख दिया गया। साथ में ये भी कहा गया कि यदि कोई लड़की किसी लड़के के साथ बिना मतलब बिना शादी शादी के संबंध में शादी के संबंध में पड़े ही वो उसके साथ रह रही है और वहाँ भी यदि उसके साथ कुछ शोषण हो रहा है तो वो उसका भी जाके मतलब हिंसा मतलब वो एक्ट में जाके कंप्लेन कर सकती है। तो ये चीज़ भी पारित किया गया इसमें। और इसके मूल में निम्नलिखित चुनौतियाँ भी दिया गया, जैसे कि घरेलू हिंसा अधिनियम जो था वो कहीं ना कहीं प्रतिपीड़ित जो महिला थी वो किसी भी पुरुष के साथ अभियोजित हो सकती थी, अर्थात उसके विरुद्ध प्रकरण दर्ज करा सकती थी। मतलब जो भी चीज़ें उसको उससे शिकायत है उसको वो उसके खिलाफ जाके कंप्लेन कर सकती थी। तो मतलब ये जब स्टार्ट हुआ था तो इसमें बहुत सारी चुनौतियाँ आई थी। कोई भी चीज़ होगा भाई, जब समाज में सिर्फ पुरुष ही पुरुष छाए हुए थे और वहाँ पे जब स्त्रियों की स्त्रियों के जो अधिकार थे उनकी बात हुई थी, तो इन सब चीज़ों से कहीं ना कहीं पुरुषों पे इफ़ेक्ट पड़ा था। और ये हमें देखने को मिलता है कि जब ये घरेलू हिंसा अधिनियम चालू हुआ, शुरू हुआ, तो इसमें कितनी सारी चुनौतियाँ आई होंगी, तो ये हम देखते हैं। जिसमें पहला था कि घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 की व्याख्या के बारे में स्वयं न्यायालयों मतलब जो न्यायालय है अपने उसमें भी स्पष्टता का अभाव है, क्योंकि वहाँ भी जेंट्स ही थे और जेंट्स कभी ये नहीं चाहेंगे कि बाप तो चाहेगा कि उसकी बेटी कामयाब हो, लेकिन जहाँ पे जेंट्स और लेडीज़ की बात, समानता की बात आ जाएगी, वहाँ पे हमेशा पुरुष पुरुष ही पुरुष पुरुष को ही सपोर्ट करेंगे और महिला महिला को ही सपोर्ट करेगी। तो ये चीज़ देखने को मिलते हैं। फिर देखते हैं कि सेकेंड है, मामले को निपटाने के लिए अतिरिक्त न्यायालयों और न्यायाधीशों का अभाव है एवं बुनियादी ढांचे के लिए पर्याप्त धन का भी अभाव है।
तीसरा देखते हैं कि केवल कानून बना देने से समाज में व्याप्त जो कुप्रथाएं हैं उसे रोका नहीं जा सकता। और हाँ, उन्हें मतलब और उनको रोकने के लिए सामाजिक स्तर पर कानून की जो स्वीकार्यता है उस मतलब उसका भी आवश्यकता पड़ेगा। तीसरा है कि स्वयं महिलाएं इस कानून अधिकार के बारे में नहीं जानती। जो भी नियम बनाए जा रहे हैं वो उसे मतलब इसका उसका इतना प्रभाव प्रसार किया जाए कि वो सारे नियम, वो सारे एक्ट उन औरतों तक पहुँचे, क्योंकि अभी बहुत सारे अधिनियम ऐसे हैं जिसको जो औरतों के लिए ही चलाए गए और औरतों को खुद ही नहीं पता कि वो क्या है। तो इसके सजेशन में कुछ चीज़ें हैं, वो मैं लिखी तो नहीं हूँ, बस बता देना चाहती हूँ आप लोगों को कि सजेशन क्या है। तो सजेशन में हम देखते हैं कि जैसे महिलाओं को घरेलू हिंसा के लिए जो बड़े कानून व अन्य प्रावधानों की जानकारी है उसे उन उन तक पहुंचानी चाहिए। कानून को प्रभावी और कठोर मतलब और भी प्रभावी और कठोर किया जाए। घरेलू हिंसा से पीड़ित जो महिलाएं हैं उनकी मुआवजा एवं पुनर्वास की पुख्ता व्यवस्था की जाए और घरेलू हिंसा से प्रभावित महिलाओं को सबल करने के लिए सामाजिक सहायता कार्यक्रम चलाया जाना चाहिए। शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में गैर सरकारी संगठन द्वारा, एनजीओ द्वारा परिवार के बीच अच्छे संबंध बनाने के लिए व महिलाओं के महत्व को समझाने के लिए कार्य किया जाए। इसमें जनसंचार माध्यम काफ़ी कारगर हो सकता है और महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाया जाए। तो ये सजेशन है इसके women empowerment के। और इसके बाद से अभी हम बात करेंगे कि कार्य स्थल पर महिलाओं का यौन शोषण जो होता है ये इसके विषय में, तो ये भी कहीं ना कहीं हिंसा के कारण है। तो ये आप लोग कीजिए, ये जितने में च, मतलब जितना भी इसमें हो जाए पेज आपका, I think सात से आठ पेज आप लोग को लिखना चाहिए अगर हज़ार वर्ड की बात है तो। तो इस वीडियो में जितना मैंने दिया है आप लोग इसको लिखिए, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को दूंगी, इस, इसी पे दूंगी, इसके बाद से हम दूसरा स्टार्ट करेंगे। सो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिएगा। प्लीज़ बताइए कि मेरी वीडियो आप लोग को कैसी लग रही है। So thank you so much.